नेत्र रोग चिकित्सा कल्पना के अंतर्गत सात प्रकार के चिकित्सा कल्पनाएँ आती हैं और इसमें इस वीडियो में पिंडी, विडालक और अंजन के बारे में मैं डिस्कस करूँगा और बाकी की जो चार हैं, सेक, तर्पण, पुटपाक और आश्योतन, ये मैंने पहले के वीडियो में वीडियोज़ में डिस्कस किया है। तो सबसे पहला है पिंडी। पिंडी का दूसरा नाम कवलिका भी होता है और इसका यूज़ हम करते हैं नेत्र अभिषंद में और नेत्रगत व्रण में। नेत्र अभिषंद क्या होता है? जो सबसे पहले अभिषंद जो वर्ड है ना, वो अभि और शंद से मिलके बना है। अभि का मतलब होता है विपुल या प्रचुर या ग्रेट इन क्वांटिटी और शंद का मतलब होता है सिक्रीशन। तो जब सिक्रीशन एक जो नॉर्मल अमाउंट से ज़्यादा होने लगता है खासकर आँखों में, मेनली आँखों में, तो उसको बोलते हैं नेत्र अभिषंद, जिसकी वजह से आँखें आँखें सूज जाती हैं, स्वेलन हो जाता है, आँखें ऐसा इन्फ्लामेशन हो जाता है आँखों में और सिक्रीशन आँखों में बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो नेत्र अभिषंद बोलते हैं उसको। और नेत्रगत व्रण, नेत्रगत व्रण का मतलब है कोई वुंड, आँखों में चोट लग गई तो उसको व्रण कहते हैं। तो आँखों में अगर अभिषंद है यानी कि उसमें से ज़्यादा सिक्रीशन हो रहा है और व्रण है यानी कि चोट है, तो इन दोनों कंडीशंस में हम पिंडी का यूज़ करते हैं। अब पिंडी होता क्या है? पिंडी पिंड से मिलके बना है, पिंड वर्ड से बना है। पिंड का मतलब होता है कोई भी बॉल लाइक स्ट्रक्चर। तो इसमें बॉल लाइक स्ट्रक्चर होता क्या है, इसमें जो हम पिंडी जब हम इसका यूज़ करते हैं, इस कल्पना का यूज़ करते हैं आँखों में, तो जो वेट ड्रग्स होती हैं यानी कि आर्द्र द्रव्य, गीली जो औषधियाँ होती हैं, उनको पीसते हैं और पेस्ट की फॉर्म में ले आते हैं। और अगर गीली औषधि नहीं है, कोई ऐसी काष्ठ औषधि है जो कि सूखी है, तो हम उसको उसको पीस करके चूर्ण चूर्ण बना लेते हैं और उसमें गुलाब जल या नॉर्मल जल, पानी जो होता है उसको मिला करके एक पेस्ट के फॉर्म में ले आते हैं। अब उस पेस्ट को बॉल के फॉर्म में बनाते हैं और एक महीन कपड़ा, बहुत महीन कपड़ा, साफ़ महीन कपड़ा उस उसमें रखते हैं और उसको आंखों में बांधते हैं। मतलब इस तरीके से रखते हैं कि वो एक पैड लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है कि उसमें हमने कपड़े में रखा और कपड़े कपड़े को हमने आँख के ऊपर बांधा। तो जब कपड़े को आंखों में बांधते हैं तो जो वो जो जहाँ द्रव्य रखा है तो वो द्रव्य आँख के ऊपर आना चाहिए, क्योंकि जब ये करते हैं तो आंखें बंद कर दी जाती हैं, तो ये जो हमारी आईलिड्स होती हैं या पलकें होती हैं, इनके ऊपर आना आना चाहिए वो द्रव्य। तो हम जब पहले पिंड बनाते हैं उसको पहले पहले हम कल्क बनाते हैं, कल्क को कपड़े में रख करके आँखों के ऊपर बांध देते हैं, इसे ही पिंडी बोलते हैं। और इसको इसका इसका दूसरा नाम कवलिका भी है। दोषों के आधार पर मतलब किस दोष से ये अभिषंद हो रहा है, नेत्र अभिषंद, इसके चार टाइप हो जाते हैं, वातज, पित्तज, कफज, रक्तज, यानी कि वातज अभिषंद, पित्तज अभिषंद, कफज अभिषंद और रक्त रक्तज अभिषंद। और इन्हीं इन्हीं दोषों के आधार पर जो इसके इसका क्लासिफिकेशन किया है, इसके अकॉर्डिंग ही हम औषधि औषधियों का यूज़ करते हैं। तो जो इसमें वातज नेत्र अभिषंद है उसमें एरंड पत्र या मूल इसका कल्क बनाते हैं और इसको एज आ पिंडी यूज़ करते हैं। कफज में आंवला या नीम फल, इनका कल्क बनाते हैं और इसको यूज़ करते हैं उसमें कपड़े में रख के ऐसा पिंड यूज़ करते हैं। इसके बाद आता है कफज अभिषंद। तो कफज अभिषंद में जो शिग्रू होता है जिसको सहीजन या शोभांजन बोलते हैं, उसके पत्तों को पीस करके कल्क बनाते हैं और फिर उसका यूज़ करते हैं एज अ पिंडी। इसके बाद आता है रक्तज अभिषंद। रक्तज अभिषंद में जो लोध्र होता है, लोध्र को कांजी में पीस के कल्क बनाते हैं और फिर उस कल्क को घी में भूनते हैं। फिर घी में भूनने के बाद उसको ठंडा करके तब आँखों में उसको उसका एज अ पिंड यूज़ कर, एज अ पिंडी यूज़ करते हैं। जो पिंडी हम यूज़ करते हैं उसका टेम्परेचर मतलब उसका तापमान क्या होना चाहिए, ठंडा हो, गर्म हो या हल्का गर्म हो, सुखोष्ण हो। तो जो फोर टाइप्स के हमने जो भी देखे थे अभिषंद, वातज, पित्तज, कफज और रक्त अभिषंद, तो इसमें हम अलग अलग टेम्परेचर और उसका टेक्सचर अलग अलग यूज़ करते हैं। तो वातज अभिषंद में स्निग्ध और उष्ण पिंडी लेंगे, स्निग्ध और उष्ण, और कफज में सुखोष्ण यानी कि हल्का गर्म, माइल्ड गर्म होना चाहिए। पित्तज और रक्तज में जो पिंडी यूज़ करेंगे वो शीतल होनी चाहिए। इसके पीछे का रीज़न ये है, जैसे वातज है, वातज अभिषंद है तो वात के जो गुण हैं तो उसके अपोजिट ही की चिकित्सा करेंगे तो स्निग्ध और उष्ण ये दोनों वात के गुणों के अपोजिट हैं, तो इसलिए हम जो पिंडी ले रहे हैं वो स्निग्ध और उष्ण ले रहे हैं। कफज में हम सुखोष्ण ले रहे हैं क्योंकि उष्ण गुण जो होता है वो कफ का शमन करेगा। और पित्त जो अभिषंद रक्त रक्तज अभिषंद तो इसमें मेनली पित्त की दृष्टि होती है और रक्त है, रक्त का आश्रय पित्त है, तो इसमें हम शीतल इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि जो भी पित्त प्रकोपित हो रखा है या रक्त की दृष्टि है उसमें हम शीतल पिंडी यूज़ करेंगे तो जो उसमें दोष हैं उन उनका शमन होगा और रक्त अभिषंद भी ठीक होगा। अगली नेत्र कल्पना है विडालक। विडालक में हम औषधियों को पीस करके उनका कल्क बनाते हैं और उनको आंखें बंद करके जो आईलिड्स होती हैं उसके ऊपर उसका लेप किया जाता है। इसमें जो पक्ष्म होते हैं, नेत्र पक्ष्म यानी कि जो आईलैशेज हैं उनको छोड़ करके जो हमारे आईलिड्स होते हैं उन पर लेप किया जाता है। अब ये औषधि होती कौन सी हैं? इसमें मुलेठी, रसांजन, गैरिक और सैंधव, ये इनको एक साथ इक्वल अमाउंट में लेकर के पीसते हैं, इसमें जल डाल करके और इसका कल्क बनाते हैं, पेस्ट बनाते हैं और फिर इसका लेप करते हैं पलकों पर या, या आईलिड्स पर। और भी औषधियाँ होती हैं हम जिनको एज आ उसका लेप बना करके यूज़ करते हैं, लेकिन जो सर्वोत्तम विडालक माना है वो यही माना है, मुलेठी, रसांजन, गैरिक और सैंधव, इनको इक्वल अमाउंट में लेकर के इसमें जल मिला करके इसका पेस्ट बना करके और उसका लेप किया जाता है। ये सर्वोत्तम विडालक माना जाता है। आखिरी जो नेत्र कल्पना है, नेत्र कल्पना है वो है अंजन विधि। अंजन विधि इसकी डेफिनेशन क्या है कि सलाई या शलाका के द्वारा या अंगुली के द्वारा नेत्रों में औषधि लगाने की जो क्रिया होती है उसको अंजन कहते हैं।
अंगुली से लगाना या सिलाई से लगाना औषधि को आँखों में, इसको अंजन इसको अंजन विधि कहते हैं। अब इसके प्रकार, इसके जो प्रकार हैं वो अलग अलग बेसिस पे उसको क्लासीफाई किया गया है। तो जो पहला है वो ये है कि किस फॉर्म में हम इसका यूज़ कर रहे हैं। इसका मतलब है कि हम कौन सी कल्पना यूज़ कर रहे हैं। जैसे कल्पना होती है ना अलग अलग की चूर्ण फॉर्म में, क्वाथ फॉर्म में हम औषधि को यूज़ करते हैं, स्वरस फॉर्म में या कल्क फॉर्म में यूज़ करते हैं। वैसे ही हम औषधि का किस फॉर्म में यूज़ कर रहे हैं। तो ये इस बेस पे ये तीन टाइप का हो जाता है अंजन विधि। पहला है गुटिका, ठीक है, और दूसरा है रसक्रिया और तीसरा है चूर्ण। गुटिका मतलब होता है टैबलेट और रसक्रिया का मतलब होता है, रसक्रिया जो हम बनाते हैं वो आ, आ, किसी भी लिक्विड को आ, उसको तब तक गर्म करते हैं, तब तक उसको हम हीट देते हैं जब तक वो गाढ़ा ना हो जाए। और गाढ़ा होने के बाद वो एक लेहे फॉर्म में, अवलेह फॉर्म में आ जाता है। जैसे च्यवनप्राश होता है ना, उससे थोड़ा सा लिक्विड, उतना गाढ़ा नहीं लेकिन उससे थोड़ा सा उसमें लिक्विडिटी ज़्यादा होती है रसक्रिया में। तो हम किसी लिक्विड को गर्म करके गाढ़ा गाढ़ा कर लेते हैं और वो इस फॉर्म में आ जाता है कि लेहे फॉर्म में आता है, तब हम उसका यूज़ करते हैं, तब उसको रसक्रिया बोलते हैं। और चूर्ण का मतलब जितनी भी जैसे औषध द्रव्य हैं उनको हम चूर्ण फॉर्म में यूज़ करते हैं। तो जैसे जो सुरमा आता है, जो सुरमा होता है वो चूर्ण फॉर्म में हम उसका यूज़ करते हैं। ये तो हो गया कि किस फॉर्म में यूज़ कर रहे हैं। अगला जो क्लासिफिकेशन है वो है कर्म भेद से। कर्म भेद का मतलब है कि हम उसका यूज़ किस लिए कर रहे हैं या किस रोग में हम उसका यूज़ कर रहे हैं। तो इस बेस पे उसके आचार्य सुश्रुत ने तीन और आचार्य वृद्ध भागवत वृद्ध वाग्भट ने उसके चार टाइप बताए हैं। आचार्य सुश्रुत ने लेखन, रोपण और प्रसादन ये तीन टाइप बताए हैं और आचार्य वृद्ध भाग वाग्भट ने इसके लेखन, रोपण और प्रसादन वही सुश्रुत वाले तीन माने और स्नेहन एक एक्स्ट्रा इन्होंने बताया है। लेखन का मतलब होता है जैसे जब दोष होते हैं ना, जब दोष चिपक जाते हैं, मतलब थोड़ी सी अमाउंट में चिपक जाते हैं तो उसको खुरच के स्क्रैपिंग, लेखन का जो अगर हम उसको देखें तो स्क्रैपिंग होता है उसका मतलब स्क्रैप करके खुरच के बाहर निकालना। रोपण का मतलब होता है हीलिंग, प्रसादन का मतलब होता है साफ़ करना, मतलब अगर हम और अगर यहाँ पे ये यूज़ करते हैं हम आँखों में, तो आँखों में जैसे अगर किसी भी तरह का कोई धूल मिट्टी हम चली आती है तो हम उसके लिए आ, उसके लिए हम कुछ क्वाथ होते हैं जिनसे हम आँखों को धोते हैं, तो उनसे हमारे जो आँख होती है वो साफ़ हो जाती है। तो प्रसादन का मतलब होता है क्लीन करना उस चीज़ को, ठीक है। और वृद्ध भाग वृद्ध वाग्भट ने भी ये तीन ही माने, लेखन, रोपण, प्रसादन। और जो चौथा माना है उन्होंने अलग से वो स्नेहन माना है। स्नेहन मतलब आँखों में कई बार रुक्षता आ जाती है या वात प्रकोप की वजह से जो आँखों आँखों में रूखापन हो जाता है, तो हम उसमें स्नेह यूज़ करते हैं, तो उस चीज़ को स्नेहन बोला है। इसके बाद आता है मात्रा। तो मात्रा वर्ती के लिए और रसक्रिया के लिए हमने तीन माने, तीन टाइप माने थे ना, किस कल्पना के बेस पे गुटिका, रसक्रिया और चूर्ण। तो वर्ती और रसक्रिया यानी कि जो वर्ती और रसक्रिया रसक्रिया के लिए जो मात्रा है वो लेखन अगर कर रहे हैं तो एक मटर के दाने के समान जो मात्रा होगी वो यूज़ करेंगे। रोपण में दो मटर के दाने के समान और प्रसाधन में डेढ़ मटर के दाने के समान। और अगर हम चूर्ण ऐसा अंजन यूज़ कर रहे हैं तो तो वो कितना यूज़ करना है? तो शलाका को अंजन में मतलब जो चूर्ण है उसमें अगर हम एक बार उसको हम उसमें लगाते हैं तो उसमें हमें जब एक बार लगाने पे उसमें जितना भी उसमें आ जाता है वो उसको लेकर के लेखन में दो बार, प्रसाधन में तीन बार, रोपण में चार बार लगाना है। मतलब हमने शलाका ली, हमने चूर्ण में उसको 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 लगाया और वहाँ से हटाया। वहाँ से हटाने के बाद उसमें जो भी मात्रा उसमें चूर्ण चिपकेगा अगर हम उसमें डुबाएँगे तो जितना भी आ जाता है एक बार में, ठीक है। उसके बाद अगर हम लेखन कर रहे हैं तो ऐसा दो बार करना है। उसमें लगाया, आँखों में उसको आँखों में आँखों में लगा दिया, फिर दोबारा वहाँ लगाया, फिर लगाया, लेखन में दोबारा हो गया। प्रसाधन में ऐसा तीन बार करना है कि वहाँ पर लगा के चूर्ण में लगाया और फिर आँखों में लगा दिया, तो ऐसा तीन बार हो गया प्रसाधन में। रोपण में ही चार बार करना है।